Hey guys, this is Preeti. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं साल 2019 के जो भी इंपॉर्टेंट GOVERNMENT SCHEME होंगे उन सभी के बारे में। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सरकारी योजनाओं से जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम हैं सभी में क्वेश्चन आते हैं, ठीक। तो आज जो भी टॉप 15 योजनाएं होंगी उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और उसके बाद इसके नेक्स्ट सीरीज में और भी योजनाओं को देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करें। इसके अलावा आप इसकी pdf डाउनलोड करने के लिए हमारे वेबसाइट examtrends.net पे जा कर के वहाँ से pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इन सभी विषयों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और प्लेलिस्ट में फ्री वीडियो क्लासेस देख सकते हैं। तो देखते हैं हमारा पहला योजना कौन सा है। पहली योजना है हमारी कि हाल ही में कृकस, कृषक बंधु योजना किस राज्य में शुरू की गई। तो जैसा कि इसके नाम से ही संबंध में समझ में आ जा रहा है कि कृषक बंधु योजना है तो किसी न किसी किसान हित से ही संबंधित होगी। इसको शुरू किया गया है पश्चिम बंगाल की गवर्नमेंट के द्वारा, जिसमें किसानों को पाँच हजार रुपये प्रति एकड़ का प्रत्यक्ष लाभ किसी भी फसल पर दिया जाएगा। रबी और खरीफ की फसल पर यह पैसा दो इंस्टॉलमेंट में दिया जाएगा पच्चीस सौ के, ठीक है, पच्चीस सौ का दो इंस्टॉलमेंट होगा जिसमें पाँच हजार रुपये दिए जाएंगे। अब बात आती है कि यह योजना शुरू कब की गई। यह योजना शुरू की गई 1 जनवरी 2019 को वहाँ की सीएम ममता बनर्जी के द्वारा। इसके अलावा इसमें क्या किया गया है, 2 लाख तक का बीमा कवर भी दिया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा कालिया योजना। कालिया योजना में मैं आपको बता दूं जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा कालिया की फुल फॉर्म। जैसे कालिया की अगर हम लोग बात करें तो इंग्लिश में इसको कैसे लिखेंगे, के ए एल आई ए। अब ये जो है ईच वर्ड इनका एक मतलब है। जैसे के से हो गया हमारा Krushak assistance for livelihood and income augmentation, ठीक है। तो इसमें आपसे पूछ सकता है, क्योंकि अगर आपने एग्जाम दिया होगा तो आपको पता होगा, कभी-कभी पूछ लेगा कालिया योजना में यल से क्या होगा, लिवलीहुड होगा, लाइव होगा, ठीक, लिविंग होगा, क्या होगा। तो हमारा क्या होगा, लिवलीहुड। तो इसको याद रखिएगा, Krushak assistance for livelihood and income augmentation. इस योजना में देखिए मैंने लिखा है कि सेम एज एबव रहेगा, बस यही रहेगा कि जो वहाँ पे 5000 की राशि प्रदान की जा रही थी उसमें यहाँ पे प्रदान की जाएगी दस हजार रुपये की सहायता राशि। हमने पढ़ा ना कृषक बंधु योजना में पाँच हजार रुपये की सहायता राशि प्रदान की जाएगी, जबकि कालिया योजना में दस हजार रुपये की सहायता राशि प्रदान की जाएगी, ठीक है। इसके अलावा जो फसल बीमा योजना है उसके तहत अगर कोई भी किसान बैंक से पचास हजार रुपये का लोन लेता है तो उसको जो लोन मिलेगा वो जीरो इंटरेस्ट पे लोन मिलेगा, ठीक है। किसको शुरू, इसको किसने शुरू किया है, तो उड़ीसा के सीएम है नवीन पटनायक, उन्होंने शुरू, शुरू किया है इस योजना को।
अगला क्वेश्चन हमारा वन फैमिली वन जॉब योजना कहाँ पे लाई गई है? या लाई गई है सिक्किम में। सिक्किम की कैपिटल क्या है? गंगटोक। और मैं आपको बता दूं कि इसको लाया गया था 12 जनवरी 2019 को। इसमें कहा गया कि हर परिवार के कम से कम एक सदस्य को नौकरी दी जाएगी, जो कि पहले पाँच साल तक तो अस्थायी होगी, लेकिन बाद में अस्थायी कर दी जाएगी। ठीक है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है, याद रखिएगा। अगला हमारा जय किसान ऋण मुक्ति योजना, यह लाया गया है मध्य प्रदेश में। देखिए जब भी आप कोई योजना देखेंगे तो मैक्सिमम वो लाई जाती हैं किसान, मैक्सिमम आपको एग्रीकल्चर के सेक्टर में देखने को मिलेगा। जैसे आज ही हम लोग जो योजनाएं पढ़ेंगे आपको दिखेगा कि ये मैक्सिमम किससे रिलेटेड है, एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। ठीक, तो इससे पता चलता है कि एग्रीकल्चर के जो सिस्टम है उसमें कितनी ज़्यादा सुधार की ज़रूरत है, क्योंकि हर स्टेट जो है वो अलग-अलग पॉलिसीज़ निकालते हैं ऋण माफ़ करने का या फिर सहायता प्रदान करने का। एंड उसके बाद अगर हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट की बात करें तो वो भी अलग-अलग स्कीम निकालती है। तो इससे अच्छा है कि इस जो सिस्टम है पूरा इसको ही काफ़ी अच्छे से मैनेज किया जाए, जिससे इस तरह की कोई प्रॉब्लम आए ही ना। ठीक, तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। जय किसान ऋण मुक्ति योजना किस गवर्नमेंट के द्वारा लाई गई? तो मध्य प्रदेश के द्वारा लाई गई। और कब लाई गई? तो 15 जनवरी 2019 को। इसमें 55 लाख किसानों की ऋण माफी की जाएगी। अब 55 लाख किसानों की अगर ऋण माफी करनी है तो बजट भी अच्छा खासा चाहिए, तो इसका बजट है 5000 करोड़। कितना बजट है? 5000 करोड़ रुपए का बजट है। अगला है हमारा कि सिक्किम की पहली स्वदेश दर्शन योजना कब शुरू हुई या हुई है? 30 जनवरी 2019 को, जिसका उद्घाटन किया है केंद्रीय पर्यटन मंत्री के जे अल्फोंस ने। ठीक है, फिर हमारा कि अथिका डाऊ अविनाशी भूजल पुनर्भरण योजना यह शुरू की गई है तमिलनाडु में। आप देखते होंगे कि बहुत से ऐसी जगह हैं जहाँ पे क्या है, सूखा बहुत पड़ता है, तो सूखा पड़ जाने के कारण बहुत सी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। इसके लिए तमिलनाडु की गवर्नमेंट ने सोचा है कि अब हमें बारिश आने से पहले ही क्या करेंगे, जो भी एरिया सूखा ग्रसित होंगे वहाँ पे तालाब खुदवाएंगे ताकि बारिश के समय उसमें पानी भर जाए। ठीक है, फिर हमारा मुख्यमंत्री युवा स्वाभिमान योजना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट योजना है। ये इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि यह योजना बनी है मनरेगा के तर्ज पर। जैसे कि मनरेगा में जो हमारा रूरल सेक्टर है उसमें बताया गया कि इनको 100 दिन का कम से कम रोजगार दिया जाएगा, वही सेम है यहाँ पे। यहाँ पे कहा गया है कि शहरी युवाओं को कम से कम 100 दिन का रोजगार प्रदान किया जाएगा मध्य प्रदेश की सरकार द्वारा। ठीक है, इसमें होना क्या चाहिए क्राइटेरिया कि कम से कम 2 लाख से कम की आयु हो प्रतिवर्ष, और जो आयु होगा वो 21 से 30 वर्ष की आयु होगा, जिसमें 4000 रुपये हर महीने दिए जाएंगे। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा ये मनरेगा पे बेस है, इस वजह से हमारे लिए और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है।
अगला है हमारा मुख्यमंत्री अंचल अमृत योजना। अगर आप मेरा करंट अफेयर का डेली वीडियो देखते होंगे तो मैं उसमें रोज़ आपको जब भी कोई स्कीम आती है मैं आपको पढ़ा देती हूँ। जैसे अंचल अमृत सभी योजनाएं आपको पढ़ाई हुई हैं। तो देखते हैं एक बार फिर से समराइज करके एक जगह इसको देख रहे हैं हम लोग। मुख्यमंत्री अंचल अमृत योजना कहाँ पे है? तो यह है उत्तराखंड में। कहाँ शुरू की गई? उत्तराखंड में। इसमें किया क्या जाएगा कि आंगनबाड़ी केंद्रों में हफ्ते में दो दिन 100 एम एल का दूध बच्चों को प्रदान किया जाएगा। इससे क्या होगा, उनको एक अच्छा न्यूट्रिशन मिल सकेगा और हफ्ते में दो दिन 100 एम एल का दूध अच्छे न्यूट्रिशन का एक लक्षण है। ठीक है, फिर बात करते हैं हम लोग कि कितने आंगनबाड़ी केंद्रों को कवर किया जाएगा। तो 20 आंगनबाड़ी केंद्रों को, जिसमें करीब ढाई लाख बच्चे कवर होंगे। कौन है सीएम? तो त्रिवेंद्र रावत हैं उत्तराखंड के सीएम। इनकी एक बायोग्राफी लिखी गई है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है उसका नाम क्या है। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा कि सूर्य शक्ति योजना कहाँ पे शुरू की गई है? तो गुजरात सरकार द्वारा लाई गई है सूर्य शक्ति। जैसा कि इसके नाम से ही समझ में आता है, सूर्य शक्ति मतलब कहीं ना कहीं हमें जो सूर्य की पावर है वो चाहिए। तो सूर्य की पावर हमें कैसे मिलेगी? Solar panel. इसमें गुजरात की सरकार ने कहा कि किसानों को खेतों में सोलर पैनल लगवाना है, जिसमें 60% सब्सिडी मिलेगी गवर्नमेंट के द्वारा, 35% लोन मिलेगा नाबार्ड के द्वारा, कृषि बैंक है नाबार्ड एक, उसके बाद 5% लोन मिलेगा, 5% खुद किसान अपना करेंगे। ठीक है, तो इसमें क्या होगा कि एक बार जो किसान सोलर पैनल को लगवा लिया, अगर उसके पास बिजली बचती भी है, ठीक है, तो वो क्या होगा कि बची हुई बिजली को सरकार किसानों से खरीद लेगी, जिससे उनके लिए सोर्स ऑफ इनकम भी एक हो जाए और लोग और ज़्यादा इस योजना को फॉलो करें, क्योंकि उनकी एक अच्छी खासी इनकम भी हो जाएगी इस योजना से। ठीक है, अगला हमारा कि जीवन संपर्क योजना किसने शुरू किया? इसको शुरू किया है उड़ीसा ने। हमारे लिए इम्पोर्टेंट क्यों इम्पोर्टेंट इसलिए है, उड़ीसा ने इस योजना को शुरू किया है यूनिसेफ की मदद से, जिसमें जो विशेष रूप से कमजोर जनजाति समूह होंगे उनके तक विकास को पहुंचाया जाएगा। एंड इसके अलावा जो भी सरकारी योजनाएं हैं उनसे अवगत कराया जाएगा और उनको पिछड़े चीज़ों से निकाल करके जो नए विकास की तरफ उनको अग्रसर किया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिएगा जीवन संपर्क योजना किस सरकार द्वारा लाया गया है? उड़ीसा सरकार द्वारा लाया गया है। कब? 26 जनवरी 2019 को, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा कि मुख्यमंत्री कारीगर सहायता योजना, इसकी शुरुआत कहाँ पे किया गया? इसकी शुरुआत की गई है उड़ीसा में। ठीक, कब किया गया है? तो 5 मार्च 2019 को। इसमें जो भी शिल्पकार होते हैं उनको वित्तीय सहायता उपलब्ध कराया जाएगा, 800 रुपये पर महीने के हिसाब से उनको दिया जाएगा। हाँ, इसके लिए कुछ क्राइटेरिया भी निर्धारित किया गया है, जैसे 10 वर्ष का अनुभव होना चाहिए और 1 लाख से कम की आय होनी चाहिए, तभी वह इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। ठीक, नेक्स्ट है हमारा मेघा प्रोत्साहन।
ठीक, मेगा से याद कर लीजिए मेधावी, और जब कोई छात्र मेधावी होता है तो उसको क्या चाहिए, लैपटॉप चाहिए। तो इस योजना में छात्रों को लैपटॉप वितरण किया गया है। और यदि वो प्रतियोगी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, जैसे आप सभी लोग कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी, अगर वो बाहर रहकर करना चाहते हैं तो सरकार मदद करेगी। ठीक है, तो मेधावी छात्रों को लैपटॉप का वितरण किया जाएगा। इसके अलावा प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी बाहर रह के करने में मदद करेगी गवर्नमेंट। हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश से एक दो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो मैं आपको बता देती हूँ। विश्व का सबसे ऊंचा पोलिंग स्टेशन है हिमाचल प्रदेश में। इसकी दो कैपिटल है, एक तो धर्मशाला और एक है शिमला। ठीक है, पोलिंग स्टेशन का नाम क्या है, तासीगंग पोलिंग स्टेशन। अगला हमारा कि स्वास्थ्य सेवा परियोजना कहाँ शुरू किया गया है, तो आंध्र प्रदेश में शुरू की गई है स्वास्थ्य सेवा परियोजना। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे हमने आपको बताया था तेजस्विनी योजना वर्ल्ड बैंक के सहयोग से आया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। उसी तरह यह भी, क्योंकि इसमें विश्व बैंक ने इस योजना के क्रियान्वयन के लिए 2200 करोड़ रुपए का ऋण दिया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसकी शुरुआत की गई है 6 मार्च 2019 को। अगला हमारा मुख्यमंत्री परिवार सम्मान निधि योजना। अब इसको मैं आपको बताऊंगी किसान सम्मान निधि योजना के बारे में डिटेल में, तो मैं आपको इससे कोरिलेट करूंगी। हुआ क्या है कि इसको शुरू किया है, देखिए जिस भी योजना में आगे मुख्यमंत्री लगा हो, ऑब्वियस सी बात है वो किससे संबंधित है, वो संबंधित है स्टेट गवर्नमेंट की योजना से। ठीक, तो यह योजना लाई गई है हरियाणा सरकार द्वारा, कब, 26 फरवरी 2019 को। वहाँ के सीएम है डॉक्टर मुरली मनोहर, सॉरी मनोहर लाल खट्टर। ठीक है, कौन है, मनोहर लाल खट्टर है हरियाणा के सीएम। उन्होंने इस योजना को लाया 26 फरवरी को, जिसमें क्या किया जाएगा, जो भी किसान 5 एकड़ से कम भूमि पर खेती करते हैं और उनकी मासिक आय 15,000 से कम है, उनको इस योजना में भागीदारी बनाया जाएगा और उनको छः हज़ार से छः हज़ार रुपये वर्ष प्रतिवर्ष सहायता प्रदान की जाएगी। अब ये जो अमाउंट है यह 3 किस्तों में दिया जाएगा। इनके लिए एक एज ग्रुप का भी निर्धारण किया गया है, 18 से 40 वर्ष और 40 से 60 वर्ष के एज ग्रुप में इसको दिया जाएगा। एंड आज का हमारा लास्ट योजना है युवा श्री अर्पण योजना। यह शुरू की गई है पश्चिम बंगाल में, जिसमें युवाओं को व्यवसाय स्थापित करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। इसमें कहा जा रहा है कि 50,000 युवाओं को 1 लाख की वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी व्यवसाय शुरू करने के लिए। ठीक, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्कीम थी जिसको आज हम लोगों ने पढ़ लिया। एंड आई होप कि आपने इसको अच्छे से पढ़ लिया है। मैं इसका टेस्ट भी लूँगी, इसकी आप लोग टेंशन ना लें, एक दो पार्ट में कवर करा के फिर इसका टेस्ट लेती हूँ। ठीक, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। साथ ही साथ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर वीडियो पे ऐड आए तो ऐड को स्किप मत किया करिए, ऐड को पूरा देखिए और इसको शेयर किया करिए आपके जो भी एजुकेशनल ग्रुप हैं। Thank you friends, thank you so much.